हाय एवरीवन, आज मैं आप सबके साथ egg biryani की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये जो रेसिपी है ये बहुत ही जल्द, बहुत आसानी से, बहुत ही कम समय में बन के रेडी हो जाता है। आपके पास जितना भी सामान हो उसमें ये बन के रेडी हो जाएगा और खाने में भी बहुत ज़्यादा tasty होता है, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगता है ये खाने में। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की biryani की रेसिपी।
पहले आपको पानी को गर्म कर लेना है। उसमें मैंने एक बड़ा चम्मच नमक डाला है और इसमें मैं ये राइस डाली हूँ। ये biryani राइस नहीं है, नॉर्मल राइस है। आप चाहे तो biryani राइस भी डाल सकते हैं और इसमें इलायची और दालचीनी भी डाल सकते हैं, लेकिन ऐसे भी ये बहुत ही ज़्यादा tasty बनता है। मैं सिंपल तरीके से आपको बता रही हूँ, इसलिए मैं नहीं डाली हूँ। और इसको राइस को आपको सेवेंटी परसेंट ही पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। और उसे ऐसे छान देना है। छानने के बाद इसे आपको खुला रखना है, ढक के नहीं रखना है। इसके बाद मैंने यहाँ पर मतलब एक को बॉईल कर लिया है, इसे मैं साइड में रख लूँ। यहाँ पर एक पैन गरम कर लिया है, इसमें तीन से चार बड़े चम्मच मैंने ऑयल डाला है और इसमें ये जो खड़े मसाले हैं जैसे कि दालचीनी हो गया, इलायची हो गया, लौंग हो गया और काली मिर्च हो गया, वो मैंने डाल दिया है। और इसमें ये जो कटा हुआ प्याज है मैं इसे डाल दूँगी। यहाँ पर मैंने तीन से चार बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं, उसे काट लिया है ऐसे साइज़ में और इसे डाल दूँगी। और यहाँ पर मैंने दो तेज़ पत्ता को ऐसे टुकड़ों में यहाँ पर डाल दिया है। अभी इसको फ्राई करना है। इसको आपको 10 से 15 मिनट तक फ्राई करना है ताकि प्याज का जो कलर है वो ब्राउन हो जाए, इसलिए आपको तब तक इसको फ्राई करना है। और मैं ये जो वॉइस ओवर कर रही हूँ ये मैं अभी होटल में हूँ और यहाँ पर बहुत ज़्यादा रश से बहुत साउंड आता है। होटल एकदम रोड साइड में है, इसलिए बहुत ज़्यादा आपको नॉइज़ हो रही होगी, तो उसके लिए सॉरी। हाँ, और यहाँ पर ये मैं प्याज को अच्छे से पका लूँगी। प्याज को आपको बहुत ही अच्छे से पकाना है और इसी टाइम पे जब ये इतना पक जाएगा, मतलब कलर ऐसे ब्राउन होने लगेगा, इसमें हम थोड़ा सा मिर्च ऐड करेंगे। मिर्च ऐड करने से क्या होगा, प्याज का जो कलर है वो बहुत ही ज़्यादा मतलब लाल हो जाएगा और खाने में भी बहुत ज़्यादा tasty लगता है। बस थोड़ा सा ही मिर्च ऐड करना है, आप अपने स्वाद के अनुसार मिर्च ऐड कर सकते हैं और आप चाहे तो कश्मीरी लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं या फिर तीखा वाला जो मिर्च होता है वो भी ऐड कर सकते हैं। अब इसे इसमें मैं थोड़ा सा ये अदरक लहसुन का पेस्ट है इसे मैं डाल दूँगी। यहाँ पर मैंने दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है और इससे भी अच्छे से आपको फ्राई कर लेना है दो से तीन मिनट, ताकि जो अदरक लहसुन का मतलब जो रॉ स्मेल है वो निकल जाए, इसलिए आपको इसको अच्छे से फ्राई कर देना है। इसके बाद हम इसमें मसाले सब डालेंगे। बस दो तीन मिनट इसको ऐसे ही पकाना है। अभी हम इसमें हल्दी डालें। हल्दी मैंने यहाँ पर हाफ चम्मच डाला है और इसको भी हम अच्छे से मिला लेंगे। और अभी इसको और दो से चार मिनट तक ऐसे ही फ्राई करना है आपको। बहुत ही आसानी से बन जाती है और बहुत ही जल्द बन जाती है। बहुत ही मतलब आसान रेसिपी है, आप घर पे आसानी से इसको बना सकते हैं और खा सकते हैं, ज़्यादा तामझाम नहीं है। और यहाँ पर थोड़ा सा टमाटर मैंने डाल दिया है, यहाँ पर मैंने दो छोटे साइज़ के टमाटर काट के रखा था, उसे मैंने डाल दिया है। अब टमाटर को पकने के लिए देंगे और थोड़ा सा इसको फ्राई कर लेंगे। ये पे मतलब चार से पाँच मिनट तक आपको फ्राई करना है। अभी नमक डाल दे रही हूँ, आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डालिएगा। पहले से चावल में भी नमक डाला हुआ था और सब्जी में भी नमक डालिएगा तो देख के डालिएगा। और इसको नमक डालने से क्या होगा, जो टमाटर है वो जल्दी से पक जाएगा। अभी मैं इसे दो से तीन मिनट तक और पका लूँगी। सबको लगता है biryani जो होता है बहुत ताम झाम का काम होता है, बहुत ही ज़्यादा टाइम लगता है, बहुत मतलब उसमें बहुत कुछ करना पड़ता है। लेकिन मैं आज से आपको ये सिंपल सा biryani बता रही हूँ। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा करी पाउडर डाला है क्योंकि मेरे पास biryani मसाला था नहीं, तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा करी पाउडर डाल दी हूँ। आपके पास अगर biryani मसाला है तो आप डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैं दो से तीन बड़े चम्मच यहाँ पर दही डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा, अगर आपको ज़्यादा खट्टा पसंद नहीं है तो आप ज़्यादा दही मत डालिएगा। और दही डालने के बाद इसको अब मैं अच्छे से मिला लूँगी। बस इससे और दो से तीन मिनट तक फ्राई करना है। बस मसाला हमारा अभी भुन चुका है क्योंकि मसाला साइड से ऑयल भी छोड़ने लगा है। तो अभी मैं जो अंडा है उसको छील लूँगी अच्छे से और इसके बाद इसको फॉक में मतलब जो कांटा चम्मच होता है उसमें थोड़ा थोड़ा होल कर लूँगी। और इसके बाद ये जो सब्जी है इसको मैं अच्छे से देख रही हूँ कि हुआ या नहीं। हाँ, ये अच्छे से पक गया है। अभी मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूँगी। पानी डालने के बाद मैं इसमें एग ऐड करूँगी। जैसे सिंपल सा अंडे की सब्ज़ी बनती है बस वैसे ही आपको करना है और कुछ ज़्यादा नहीं करना है। बस अंडे को आपको फ्राई नहीं करना है। अंडे की सब्ज़ी में अंडे को फ्राई किया जाता है, बस इसमें biryani में आपको अंडे फ्राई नहीं करने हैं। बहुत ही आसानी से बहुत ही जल्द बन जाती है। बस मैं यहाँ पर अंडे डाल रही हूँ। मैं ये ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ क्योंकि अचानक घर में मेहमान आ गए थे, तो इसलिए मैं जल्दी जल्दी में बना रही हूँ और आपके साथ शेयर भी कर रही हूँ। बस इसे डालने के बाद आपको दो से तीन मिनट तक इसको ढक के पकाना है। ढक दीजिएगा और पकाएगा। आप चाहे तो इसमें आलू भी ऐड कर सकते हैं, वो भी ज़्यादा tasty लगता है, लेकिन मैं जल्दी जल्दी में यहाँ पर आलू ऐड नहीं की हूँ। और इसके बाद आपको इसके ऊपर राइस का ऐसे मतलब लेयर दे देना है और इसे जो एल्यूमिनियम फॉयल है इसमें इसको ऐसे दबा के रख देना है और उसके बाद जो बर्तन है उसका ढक्कन आपको रख देना है। बस पाँच मिनट दम देने के बाद ये biryani बन के हमारा रेडी हो गया है। तो होप आप सबको आज का ये वीडियो मेरा अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो please like share and subscribe my channel. और यहाँ पर मैं थोड़ा सा रायता भी बना रही हूँ। इसकी रेसिपी मैं बाद में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। बहुत ही सिंपल रेसिपी है। So keep watching. Thank you.